नमस्कार, मैं हूँ राकेश और आप मुझे सुन रहे हो TAX JUNCTION पर। तो दोस्तों, CBDT Central Board of Direct Tax ने IRS officers मतलब Indian revenue service officers पे एक चार्ज शीट दाखिल करी है। आइए लेते हैं उस बारे में डिटेल में जानकारी। हम आपको बता दें, ये चार्ज शीट दाखिल हुई है रूल 14 CCS CCA rules 1965 के तहत। CCS Central Civil Services Rules और CCA classification control appeals. तो हम आपको बता दें, रूल 14 के तहत अगर कोई चार्ज शीट फाइल होती है तो वो ऑफिसर्स पे इंक्वायरी बैठती है। वो इंक्वायरी होने के बाद ही ऑफिसर्स को पेनाल्टी लगती है, वो है रूल 11 के तहत। रूल 11 के तहत ऐसा होता है कि ऑफिसर्स की कभी प्रमोशन रोका जाता है, कभी उनकी salary कम की जाती है, कभी उनका पोस्ट जो है वो डिग्रेड किया जाता है, हाई पोस्ट से उनको लो पोस्ट पे उनको काम के लिए भेजा जाता है, या फिर उनको फाइन लगाई जाती है। वो डिपेंड करता है केस टू केस। आइए लेते हैं इस केस के बारे में डिटेल में जानकारी। कौन से वो ऑफिसर्स हैं जिनको रूल 14 के तहत इंक्वायरी बैठी है। तो सबसे पहले Prashant Bhushan, ये आईआरएस 1988 बैच के है और साथ ही साथ ये जनरल सेक्रेटरी है आईआरएस एसोसिएशन के। Prakash Dubey, ये आईआरएस 2001 के बैच के है और ये director department of personnel and training है। साथ ही साथ ये जॉइंट सेक्रेटरी है आईआरएस एसोसिएशन के। इसके साथ आते हैं Sanjay Bahadur, आईआरएस 1989 बैच के, principal director investigation north east region के है। तो ये तीन ऑफिसर्स है जिनके ऊपर इंक्वायरी बैठी है। तो ऐसा किया क्या है इन ऑफिसर्स ने, आइए लेते हैं उस बारे में डिटेल में जानकारी। तो एक ट्वीट आया था income tax डिपार्टमेंट के तहत। income tax डिपार्टमेंट ने ऐसा बोला था कि IRS officers जो है वो सोशल मीडिया पे कुछ इंफॉर्मेशन पब्लिश कर रहे हैं income tax रिलेटेड, और वो इंफॉर्मेशन पब्लिश करते हुए इन ऑफिसर्स को हमने ये कोई काम दिया नहीं था, ना ही इन ऑफिसर्स ने हमसे कोई परमिशन ली थी। ये जो सजेशंस और व्यूज जो सोशल मीडिया पे दे रहे ये इनके पर्सनल व्यूज है। हम आपको बता दें, सीबीडीटी ने बोला है कि हम आपको बता दें कि इसमें सीबीडीटी income tax डिपार्टमेंट के कोई भी व्यूज इंक्लूड नहीं है। तो ऐसा क्या बोला था ऑफिसर्स ने सोशल मीडिया पे, मतलब ट्विटर पे उन्होंने कुछ पोस्ट किए थे। तो ऐसा क्या किया था इन ऑफिसर्स ने जिसके कारण उनके ऊपर इंक्वायरी बैठेगी। तो सबसे पहले उन्होंने क्या किया था, उन्होंने सोशल मीडिया पे फोर्स करके रिपोर्ट पब्लिश किया था। ये रिपोर्ट उन्होंने पब्लिश किया था आईआरएस एसोसिएशंस के ट्विटर हैंडल से। ये मेन हैंडल था, ये मेन हैंडल से उन्होंने ये रिपोर्ट पब्लिश किया था।
इसमें उन्होंने बोला था कि जो भी लोग हैं जिनका इनकम अगर एक करोड़ के ऊपर अगर जाता है तो उनको चालीस टक्का टैक्स लगना चाहिए। साथ ही साथ उन्होंने वेल्थ टैक्स को री इंट्रोड्यूस करने की बात करी है, जिनका वेल्थ पाँच करोड़ के ऊपर जाएगा उनके ऊपर वेल्थ टैक्स बैठेगा, ऐसी उन्होंने बात करी है। इसके साथ ही उन्होंने ऐसा बोला कि आप एक सेस लगा दो चार टक्का जिनके उन इनकम दस लाख के ऊपर है उनके लिए, और इस कारण क्या होगा कि रेवेन्यू आएगा पंद्रह हजार से अठारह हजार करोड़ का रेवेन्यू अपने गवर्नमेंट को मिल जाएगा, ऐसे उन्होंने बात करी है। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा है कि टैक्स हॉलिडे दो, जो कंपनी हेल्थ केयर में है उनको टैक्स नहीं लगाओ। तो ऐसी चीज़ें जो एक्चुअली अथॉरिटी है income tax डिपार्टमेंट की, वो बातें करिए IRS officers ने। Income tax डिपार्टमेंट ने उनको ये काम नहीं दिया था तो भी उन्होंने किया, और करने के बाद without permission income tax department के इन्होंने ये सोशल मीडिया पे पब्लिश किया, इस कारण इनके ऊपर इंक्वायरी बैठने वाली है। हम आपको बता दें ये तीन ऑफिसर्स के कारण और 50 ऑफिसर्स इन्फ्लुएंस हो गए थे। ये तीन ऑफिसर जो है ये 30 इयर्स 30 साल डिपार्टमेंट में काम करने के बावजूद भी इन्होंने 50 यंग ऑफिसर्स को इन्फ्लुएंस किया है। एनीवे, ये इंक्वायरी का आगे क्या होगा आ, हम आपको बताएंगे, लेकिन आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें ज़रूर बताना। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, घर से बाहर नहीं निकलना please. Have a nice day, take care.